हेलो गाइस, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Kavita home and kitchen में। फ्रेंड, आज हमने बनाई है matar paneer ki sabji. इसको बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही स्वादिष्ट ये सब्ज़ी बनकर तैयार हुई है। तो इसको बनाने के लिए शुरू करते हैं अपनी वीडियो। फ्रेंड, इसके लिए मैंने डेढ़ सौ ग्राम पनीर को कट कर लिया है और साथ ही दो टमाटर, दो प्याज, इनको भी मैंने मिक्सर में पीस लिया है और एक कटोरी हमने मटर के दाने निकाले हैं। अब इसको बनाते हैं। मैंने गैस को ऑन करके इसके ऊपर कढ़ाई को रख लिया है और इसमें दो बड़े चम्मच तेल डाला है। तेल को हम गर्म होने देंगे। आप घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तेल गर्म होने के बाद इसमें एक चम्मच जीरा डाल देंगे और दो लौंग, एक इलायची और दालचीनी का टुकड़ा भी इसमें डाल देंगे। इसको भून लेंगे। इसको भूनने के बाद अब इसमें हम पीसी हुई प्याज को भी डाल देंगे। साथ ही हम इसमें अदरक, मिर्च, लहसुन का पेस्ट ये भी डाल देंगे। अब इसको गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेंगे। फ्रेंड, प्याज का कलर चेंज हो गया है। देखिए, हमें ज़्यादा नहीं भूनना है, इसको हल्का हल्का ही गोल्डन ब्राउन करना है। अब इसमें हम टमाटर डाल देंगे, साथ ही मसाले भी डाल देंगे। मसाले में हम स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे, एक चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, एक चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच किचन किंग गरम मसाला, एक चम्मच पनीर मसाला। अब इनको मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद अब इसको ढक्कन लगाकर टमाटर को गलने तक पका लेंगे। दो मिनट बाद ढक्कन हटाकर देखें, टमाटर अच्छे से पक गया है, इसमें से तेल रिलीज होने लगा है। और अब बारी है मटर डालने की। अब जो हमने मटर निकाल के रखे थे वे इसमें डाल देंगे और इनको भी मिला लेंगे। और अब इसमें एक गिलास पानी डाल देंगे और मटर को अच्छे से पका लेंगे। गाइस, यदि आप कुकर में बनाना चाहो तो कुकर में भी बना सकते हैं। अब मटर को अच्छे से पकने तक हम इसको ढक्कन लगाकर छोड़ देंगे। देखिए गाइस, मटर को हमने अच्छे से पका लिया है। अब इसको मिक्स करके इसमें पनीर जो हमने कट करके रखा था वो इसमें डाल देंगे। अब पनीर को इसमें अच्छी तरह से मिला लेंगे और ढक्कन लगाकर दो मिनट तक पकाएँगे। दो मिनट बाद ढक्कन हटाकर सब्जी को मिक्स कर लें। सब्जी में से बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। गाइस, बहुत अच्छी सब्जी ये बनकर तैयार हुई है। और यदि आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।